आप सबको पता कि चैत्र नवरात्री बहुत ही जल्दी आने वाली है तो हम सब नवरात्री की पूझा तो करते हैं तो मैंने सचले माता के लिए कुछ बहुत ही बढ़िया सा चीज बनाते हैं तो दिवाली में आप सब देखते होंगे कि हम लोगो को sweet box मिलते हैं dry fruits वाले box जो मिलते हैं गिफ्ट में बहुत सारे मिलते हैं तो उसमें जो हम लोग को papers बगारा मिलते हैं उसको हम फेक देते हैं तो आज मैं उसी से DIY करने वाले तो बेडियो को anti-zero देखीगा जिससे आपको निकाल लेंगे पर गोल्डें करको इतना सुन्दर होता है होता चुर्ण शुटा सा है तो इसलिए बहुत बड़ी चीज तो बराना नहीं सकते से लेकिन छुटछी चीज आप बना सकते हैं जो बहुत ही सुंदर लाईगे सब को कट कर लेंगे फिर lips का shape उस पर cut करके हम निकाल लेंगे So welcome back to our channel Everything is here with Manjula मैं Manjula आपका बहुत-बहुत सब्सक्राइब करती हूँ अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और site में दिएगे bell icon को जरूर हिट कर लीजिएगा जिससे आपको आने वारे चैनल के वीडियोस की notification में मिल सके मैं इसी तरीके की helpful वीडियोस आपके लिए share करती रहती हूँ आपको मेरी चैनल पे वेस्ट मेटरियल से ही DIY maximum आपको मिलेंगे देखे तो इस तरीके से हम इसको भी से कट कर लेंगे और glue से चिपका देंगे उसके वाद मैंने एक छोटा सा cardboard का circle चे कट किया उसके उपर मैं देखे ब्राउन कलर का form seat लगा रही हूँ देखे इसके उपर ताकि थोड़ा सा पहले प्रापर तरीके से इस पर हम glue apply कर देंगे उसके एदम इस पर form seat लोग इस तरीके से चिपका देंगे यह देखे उसके बाद इसके साइडों में मैं वही paper का यूज़ कर रही हूँ golden वाले जो हम lips के लिए यूज़ कर रहे है यह देखे से इस पर को हम यह पर इस तरीके से चिपका देंगे जिससे की जो हमारा cardboard है वो hide हो जाए देखे थोड़ा चोटा हो गया थो तो हम इसको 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 कटकर लगा देंगे अगर आपको वीडियो जरा सी पसंद आए तो आप home diaphragm आदधि लिखना our नहीं दो प्लास्टिक बोक्स ले लिया है और एक बच्चों के खेलने वाले जो टायर होते रहे मैं उसका यूज कर रही हूं थोड़ा सा वेस देने के लिए उसके वबस इस तरीके से इसको लगादेंगे इसके उपर जो मैंने कार्ड़ बोर्ट से बनाया था उसको लगाद तो यह हमारा पूरे एक base बनके त्यार हो जाएगा, क्योंकि थोड़ी सी height मुझे चाहिए थी, उसके जो मैंने leaves बनाए थी, leaves को बड़ा चोटा 2-3 shape में आपको बनाना है, देखे, इस तरीके से हम glue की help से इसको हम यहाँ पे चिपका देंगे, one by one करके, बहुत ही सुन्दर सा DIY है, मुझे तो personally DIY बहुत अच्छा लगा, देखे, इस तरीके से आप लगा दीजिएगा इसको, यह देखे, one by one करके आपको पहले चिपका देखे, पर नीचे के side चिपकाना है, यह देखे, अब तक तो आप समझ गयेंगे क्या बन रहा है, यह देखे, इस तरीके से, यह यहां पर हम इसको one by one करके चिपका देंगे, अब इसके बाद हम इसके जो थोड़ी छोटी सी लेंगे, और इसके इसके बीच में ऊपर करके चिपका देंगे, यह देखे, तीन size की मैंने बनाई हैं, इस तरीके से देखे, यहां पर कर देंगे, यह देखे, one by one करके लगा देना है अब इसके बाद हम उससे चोटा बनाया था उसको यहां पर इस तरीके से लगा देंगे यह देखिए थोड़ा सा पेसेंट ली करना पड़ेगा लेकिन मतलब बनने के बाद यह बहुत ही सुन्दर लगने माला है यह देखिए कुछ इस तरीके की डियाई आप में जो है इसको मैं छोटे-छोटे मिरर्स यहां पर लगा रही हूं यह देखिए आप चाहें तो इसको एड़ेटी भी छोड़ सकते हैं ऐसे भी बहुत अच्छा लगए है लिकिन मैं थोड़ा सा स्पॉर डेकोरेट कर रही हूं इस तरीके से मैं छोट-छोटे मिरर्स यह बहुत अच्छा है तो इसको आप माता जी के आसन में को बटाने के लिए माता जी अगर आपकी छोट इमयूरिती है तो आप इस प्धा के माताजी के पूजा कर सक्ते यह इसको एज as a candle holder भी यूज़ कर सकते हैं या इस पर दिया जला सकते हैं तो इस तरीके से आप इस नौरात्री में इसका यूज़ कर सकते हैं बहुत अच्छा है और आगर आप इसको बनाते हैं तो आप मुझे